मालकन ने पचास हजार देकर मेरा निकाह बूढ़े माली से करवा दिया। मेरे लिए पचास हजार भी बहुत बड़ी रकम थी, लेकिन मालकन के एहसान दिन बहदिन बढ़ने लगे तो मुझे तशवीश होने लगी, क्योंकि अब मालकन हर रात मुझे अपने साथ सुलाने लगी थी। एक रात मेरी आंख खुली तो होश उड़ गए। मालकन बेड पर, मैं दुल्हन बनी बैठी थी। कुछ देर बाद मेरा नौकाह इस शानदार घर के बूढ़े माली से किया जाना था। मैंने अपनी मुट्ठी में दबे पचास हजार को लिलचाई नज़रों से देखा और अपने दिल में उठती हसरतों को दबा लिया। मैं जवान और हुसैन लड़की थी। मेरी शादी मेरे जैसे आम घराने से ताल्लुक़ रखने वाले किसी भी जवान लड़के से हो सकती थी, मगर मैंने मालकन के एक बार कहने पर ही सिर्फ पचास हजार की खातिर इस कोठी पर काम करने वाले बूढ़े माली से निकाह करने की हामी भर ली थी। मैं अंदर से परेशान थी क्योंकि मेरे घर वाले मेरे इस फैसले से बिल्कुल अनजान थे, फिर भी लालच ने मुझे बिल्कुल अंधा कर दिया था। कुछ देर बाद ही मेरा निकाह मालकन की हदायत पर बूढ़े माली से हो गया। मुझे तब हैरत हुई जब बूढ़ा माली निकाह के फौरन बाद पौधों को पानी देने जा चुका था। इसने मुझे देखने या मिलने की कोशिश ही नहीं की थी। मुझे लगा कि शायद उसे भी मेरी तरह पैसा देकर निकाह के लिए मनाया गया होगा। मैंने निकाह के फौरन बाद मालकिन की इजाज़त पाकर वो पचास हजार गांव में रहने वाले अपने घर वालों को भेज दिए और पर सुकून हो गई। मुझे तो लगा था कि निकाह के बाद भी मेरी ज़िंदगी में कोई फ़र्क नहीं आएगा, मगर चंद दिनों में ही मैं मालकन के रवैया से हैरान रह गई थी। निकाह के बाद से ही मालकन मुझे अपने साथ साथ रखने लगे। मैं काम के लिए भी यहाँ वहाँ होने लगती तो मालकन मुझे बुलाकर अपने पास बैठा लेती। मैं अंदर ही अंदर दिल में अपनी किस्मत पर रश्क करने लगी थी, हालांकि मेरा बूढ़ा शोहर अब भी वैसे ही काम करता रहता था। मालकन की तवज्जो और नरमी भरे रवैये ने मुझे खुश कर दिया था। मैं जब भी काम करने लगती, मालकन मुझसे कहती कि अभी तुम नई दुल्हन हो, तुम ज़्यादा काम मत करो। मैं खुश हो जाती और मालकन के पास बैठ जाती। मालकिन की नरमी और मेहरबानी मुझ पर बढ़ती चली जा रही थी।